Hello students, welcome you all at a Future Series Institute's online platform. मैं मदन स्वामी और maths टीचर एंड आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे, या आप इसको ऐप पे देख रहे हैं या किसी भी प्लेटफॉर्म पे इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सबका स्वागत हो। और आप सबने ये जो कोर्स परचेज किया है या फिर ये लाइव सेशन आप देख रहे हैं, उसके लिए बता दूं कि मैं आज आपको maths का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, यूं बोलो ना कि आत्मा है, सोल ऑफ द मैथमेटिक्स, यदि इस टॉपिक को जिस बच्चे ने बहुत ध्यान से पढ़ लिया तो अर्थमेटिक maths तो बेसिकली उसी टॉपिक से रिलेट करती है, पूरी की पूरी अर्थमेटिक। और आप बात करें, हम लोग मेंसुरेशन में इसको यूज करेंगे, हम लोग ज्योमेट्री में इसको यूज करेंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है maths का। तो चलिए आज डिस्कस करते हैं बहुत ही शानदार टॉपिक, और आज के टॉपिक का नाम है परसेंटेज। परसेंटेज जैसे कि नाम से पता लग रहा है, पर मतलब एवरी या ईच, और सेंट का मतलब होता है हंड्रेड, यानी कहीं ना कहीं हंड्रेड से कोरिलेट करने वाली बात है परसेंटेज। तो परसेंटेज को हम पहले समझते हैं और उसके बाद फर्दर हम आगे चलते हैं। देखिए बच्चों, परसेंटेज का पहले बता दूं, सिंबल होता है ये वाला, ऐसा सिंबल होता है, और इस सिंबल का गौर से देखेंगे ना तो ये फ्रैक्शन, ये देख लो, ऊपर कुछ लिखा हुआ उसके नीचे कुछ लिखा हुआ, ये फ्रैक्शन का ही सिंबल है एक ढंग से देखा जाए तो। परसेंटेज मतलब फ्रैक्शन, परसेंटेज मतलब फ्रैक्शन। परसेंटेज का मतलब होता है किसी भी चीज को हंड्रेड के फॉर्मेट में देखना, हंड्रेड के फॉर्मेट में सोचना, वही परसेंटेज है, वही परसेंटेज है, वही परसेंटेज है। परसेंट का सिंपल सा मतलब होता है कोई नंबर अपॉन में हंड्रेड, इसी को हम लोग बोलते हैं परसेंटेज, इसी को हम लोग बोलते हैं परसेंटेज। किसी भी चीज को हंड्रेड के एवरेज में कैलकुलेट करना, दिस इज कॉल्ड परसेंटेज। मुझे मुझे निकालना था वन परसेंट, तो इसका मतलब हुआ one upon hundred, one upon hundred, ये वन परसेंट के इक्वल है। मुझे लेना था टू परसेंट, तो इसका मतलब हुआ two upon hundred, two upon hundred. मुझे लेना था टेन परसेंट, तो इसका मतलब क्या हुआ टेन अपॉन हंड्रेड। तो all these are the all these are the all these are the things की परसेंटेज क्या होते हैं। परसेंटेज का मतलब एक फ्रैक्शन होता है जिसके डिनोमिनेटर में हमेशा हमें हंड्रेड लेके कैलकुलेट करना होता है। This is called percentage, this is called percentage. I hope कि आपको परसेंटेज की थोड़ी सी बात समझ में आई होगी कि परसेंटेज का मीनिंग क्या होता है। परसेंटेज एक ढंग से एक फ्रैक्शन होता है जिसका डिनोमिनेटर किससे कंपेयर करते हैं हम लोग, हंड्रेड से कंपेयर करते हैं। अब बात समझने वाली बात है कि परसेंटेज है तो मैं एक स्टेटमेंट लिख सकता हूं कि भाई जो एवरी नंबर है ना, every number is hundred percent of itself.
मतलब हर नंबर अपने आप का हंड्रेड परसेंट ही होता है। मैंने बोला फाइव है तो सर फाइव क्या है? सर फाइव अपने आप में हंड्रेड परसेंट ही है, फाइव अपने आप में हंड्रेड परसेंट है। मैंने बोला टू हंड्रेड, ये भी अपने आप में हंड्रेड परसेंट है। अब हंड्रेड परसेंट और हंड्रेड दोनों अलग अलग है। हंड्रेड एक नंबर है, हंड्रेड परसेंट एक कंपैरिजन है, एक फ्रैक्शन है जिसमें डिनोमिनेटर को हमें हंड्रेड बनाना होता है। मैंने बोला फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड नाइन्टी टू, ये भी अपने आप में तो हंड्रेड परसेंट है, अपने आप में तो हंड्रेड परसेंट है। तो every number is hundred percent of itself, her number अपने आप का हंड्रेड परसेंट होता है। अब उस नंबर को या तो हम लोग बढ़ा देते हैं तो उसका परसेंटेज बढ़ जाता है, या हम उस नंबर को कम कर लेते हैं तो उसका परसेंटेज डाउन हो जाता है। ये बात भी हम लोग करेंगे, लेकिन फिलहाल हमें एक बात पता होनी चाहिए। अब दूसरी बात देखिए, आपके परसेंटेज का सिंबल ये वाला आपने देखा, ये बहुत सारी बार ये फ्रैक्शन ही है, तो परसेंटेज क्या है? एक ढंग से एक फ्रैक्शन है जिसके डिनोमिनेटर में कितना होता है? हंड्रेड होता है। जिसके डिनोमिनेटर में कितना होता है? हंड्रेड होता है। तो परसेंटेज इज नथिंग ओनली इस ढंग का एक फ्रैक्शन है। तो मैं देखिए एक बात को समझता हूं, एक तो होता है फ्रैक्शन नंबर, एक होता है फ्रैक्शन नंबर और एक होता है परसेंटेज नंबर, या ऐसे लिख दूं परसेंटेज नंबर। एक होता है फ्रैक्शन नंबर, एक परसेंटेज नंबर। अब यदि किसी फ्रैक्शन को परसेंटेज बनाना है तो मल्टीप्लाई कर दो हंड्रेड से, गॉट इट? यदि किसी फ्रैक्शन को परसेंटेज बनाना है तो मल्टीप्लाई विद हंड्रेड, और यदि किसी परसेंटेज से फ्रैक्शन बनाना है तो उसको डिवाइड कर दो हंड्रेड से, तो उसको डिवाइड कर दो हंड्रेड से। इस बात को मैं समझाता हूं, इस बात को मैं समझाता हूं। यदि लिखा हुआ है one by twenty, one by twenty क्या है सर? एक फ्रैक्शन नंबर है, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर है, एक फ्रैक्शन बन रहा है। क्या चेंज करना है इसको हमें? इसको बनाना है परसेंटेज। क्या बनाना है? परसेंटेज। क्या करना चाहिए मुझे? क्या करना चाहिए? मल्टीप्लाई विद हंड्रेड। क्या करना चाहिए? मल्टीप्लाई विद हंड्रेड करना चाहिए। यस या नो? तो हम इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं हंड्रेड से। कितना आ गया भाई? फाइव। तो क्या बन गया ये? फाइव परसेंट। यानी one by twenty is nothing, it's five percent. One by twenty is nothing is a five percent. अब मैं बोलूं सर कहीं पे लिखा हुआ है ट्वेंटी फाइव परसेंटेज, तो कैसा नंबर है सर? एक परसेंटेज नंबर है। कैसा नंबर है? परसेंटेज नंबर है। मुझे इससे फ्रैक्शन बनाना है, मुझे इससे क्या बनाना है? फ्रैक्शन बनाना है। तो ये सिंबल हटेगा, तो ये सिंबल हटेगा, तो जैसे ये सिंबल हटेगा तो अपॉन में कितना आएगा? हंड्रेड आएगा।
ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, तो वन बाई फोर आ गया। कितना आ गया? वन बाई फोर। तो अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि हर नंबर अपने आप का हंड्रेड परसेंट होता है और ये परसेंटेज का सिंबल होता है। परसेंटेज का मतलब न्यूमरेटर अपॉन में हंड्रेड रहता है और फ्रैक्शन नंबर को यदि परसेंटेज नंबर बनाना है और परसेंटेज नंबर को यदि फ्रैक्शन नंबर बनाना है, दोनों को बता चुका हूं कब मल्टीप्लाई करना है कब हमें डिवाइड करना है। ये बात आई होप कि आपको समझ में आ गई होगी। चलिए आगे की बात करते हैं। मैंने बोला वन बाई टू, तो वन बाई टू किसके बराबर है, कितना परसेंट के बराबर है? तो सर मल्टीप्लाई कर लो हंड्रेड से, तो वन बाई टू को मैं लिख सकता हूं फिफ्टी परसेंट। वन बाई टू को मैं क्या लिख सकता हूं? फिफ्टी परसेंट लिख सकता हूं ना। तो फिफ्टी परसेंट को मैं क्या बोल सकता हूं सर? वन बाई टू है। यानी किसी भी नंबर का मुझे फिफ्टी परसेंट निकालना हो तो मतलब उसका मुझे वन बाई टू करना है, मुझे उसका हाफ करना है। एग्जाम्पल फोर, मैं बोलूं थर्टी फोर का मुझे फिफ्टी परसेंट निकालना है, थर्टी फोर का मुझे फिफ्टी परसेंट निकालना है, तो ऐसे लिखते हैं कि थर्टी फोर ऑफ फिफ्टी परसेंट, या कई बार ऐसे बोल सकते हैं फिफ्टी परसेंट ऑफ थर्टी फोर, एक ही बात है, कोई दिक्कत नहीं है। इन दोनों ही सिचुएशन में बताया कि ऑफ का सिंबल हटेगा तो क्या आएगा? मल्टीप्लाई आएगा। ऑफ का सिंबल हटेगा तो क्या आएगा? मल्टीप्लाई का सिंबल आएगा। अब थर्टी फोर का फिफ्टी परसेंट निकालना हो तो मैं लिखूंगा थर्टी फोर फिफ्टी, ये सिंबल हटेगा अपॉन में कितना आएगा? हंड्रेड, वन जीरो सेवन जीरो, फाइव वन जा फाइव टू जा, तो थर्टी फोर मल्टीप्लाई विद क्या हो गया? हाफ। कितना हो गया? और यही चीज मैं बता रहा हूं कि फिफ्टी परसेंट का मतलब क्या होता है? हाफ। क्या होता है? हाफ। हमें थर्टी फोर को डायरेक्ट हाफ से मल्टीप्लाई कर दो यदि उसका फिफ्टी परसेंट निकालना है तो, तो कितना आ जाएगा भाई? ये आ जाएगा सेवनटीन। कितना आ जाएगा भाई? सेवनटीन। अभी यदि मैं आपसे बोलूं बताओ ट्वेंटी फोर का फिफ्टी परसेंट क्या होगा, ट्वेंटी फोर का फिफ्टी परसेंट क्या होगा, तो आप तुरंत से बता देंगे ट्वेंटी फोर का हाफ कितना होता है? ट्वेल्व होता है। कितना होता है? कैलकुलेट करने की जरूरत है क्या? कोई जरूरत नहीं है आपको। किसी भी नंबर का, इसका मैं आपसे पूछूं बताओ फिफ्टी परसेंट क्या होगा, इसका फिफ्टी परसेंट क्या होगा, फिफ्टी परसेंट क्या होगा, तो आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। क्या करना है, सीधा इसका हाफ कर दो। तो थ्री हंड्रेड का हाफ कितना होता है? वन फिफ्टी, और थर्टी सिक्स का हाफ कितना होता है? एटीन। वन फिफ्टी और एटीन कितना हो गया? वन सिक्सटी एट। कितना हो गया? तो हमें क्या करना है, समझना है बात को, <coughs> सॉरी, हमें बात को समझना है। क्या समझना है कि वन बाई टू का मतलब होता है fifty percent. One by two fraction का मतलब कितना होता है? इसी ढंग से वन बाई थ्री का मतलब कितना होता है?
Thirty three and a one three percent, thirty three and a one three percent. आपसे ना इस तरह के क्वेश्चन आते हैं कि बताइए फोर्टी फाइव का थर्टी थ्री वन थ्री परसेंट निकालिए। देखने में कैलकुलेशन बहुत बड़ी लग रही है, बहुत हार्ड लग रही है, भाई साहब कैलकुलेशन बड़ी है क्योंकि सबसे पहले ये मिक्स फ्रैक्शन है, तो आप इसको प्रोसेस से करो तो कैसे, कितना टाइम लगता है देखो। पहले मिक्स फ्रैक्शन है, सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, थर्टी थ्री जा नाइन्टी नाइन प्लस वन हंड्रेड अपॉन में थ्री परसेंट, आगे चलो फोर्टी फाइव, ये हंड्रेड अपॉन में थ्री परसेंट का सिंबल आता है तो अपॉन में क्या आता है हंड्रेड। अब हंड्रेड से हंड्रेड क्या हो गया कैंसिल, फोर्टी फाइव को मल्टीप्लाई कैसे करना है वन बाई थ्री से, तो आंसर कितना आया फिफ्टीन। इतने चार स्टेप करने पड़ते हैं, है ना। और यदि मुझे दिमाग में मेरे ये प्रिंट हो कि थर्टी थ्री वन बाई थ्री का एक फ्रैक्शन होता है और फ्रैक्शन कितना होता है वन बाई थ्री, कितना होता है, तो क्या करोगे आप फोर्टी फाइव को सीधा मल्टीप्लाई किससे कर दोगे, आंसर कितना आ गया तीन, आंसर कितना आ गया फिफ्टीन। तो यदि मुझे फ्रैक्शन याद है तो मैं परसेंटेज को बहुत आसानी से कर सकता हूं। कितना ही बड़ा क्वेश्चन हो, ऐसा ऐसा अजीब सा क्वेश्चन दे रखा हो, बोलो इसका निकालिए thirty three one by three percent, आपको तो कंफ्यूज होना ही नहीं है। कॉन्सेप्ट क्लियर है, फंडा क्लियर है, तीन से सीधा डिवाइड करना है, उत्तर आ गया ये वाला, चलिए हो गया काम, है ना। तो आपको ध्यान रखना है कि वन बाई टू का मतलब फिफ्टी परसेंट और वन बाई थ्री का मतलब thirty three and half percent. इसी ढंग से वन बाई फोर का मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है बेटा जी। आपको बोला जाए किसी भी नंबर का, आपको बोले ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालिए, तो कैलकुलेट करना ही नहीं है। ट्वेंटी फाइव परसेंट को तो आपको वन बाई फोर देखना है, कितना देखना है वन बाई फोर। तो क्या करना है, सीधा फोर से डिवाइड कर दो, आंसर कितना आ गया। क्या टाइम लगेगा? टाइम नहीं लगाना, हमें टाइम नहीं लगाना। वन बाई फाइव का मतलब बेटा जी इसी ढंग से ट्वेंटी परसेंट होता है। वन बाई सिक्स का मतलब, अब मैं सर आप निकाल कहां से रहे हो समझ में नहीं आ रहा हमें, तो ये परसेंटेज कहां से निकाल रहे हो आप, परसेंटेज वाली बात समझ नहीं आ रही कि आप इसके आगे कैसे लिखते जा रहे हो, फिफ्टी परसेंट कैसे लिखा या थर्टी थ्री एंड हाफ कैसे लिखा। यदि ये बात समझ नहीं आ रही तो पहले तो समझ लो ये कि ये thirty three and one three percent कैसे आया। मैंने बोला वन बाई थ्री का परसेंटेज फॉर्मेट बताना है, और मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि फ्रैक्शन को परसेंटेज में चेंज करना हो तो multiply with hundred, multiply with hundred, तो मल्टीप्लाई करो इसको हंड्रेड से, तो क्या आ गया हंड्रेड अपॉन में कैसा फ्रैक्शन है, प्रॉपर या इम्प्रॉपर? इम्प्रॉपर। कैसा फ्रैक्शन है? इम्प्रॉपर। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है? जिसका न्यूमरेटर बड़ा होता है, डिनोमिनेटर कैसा होता है? छोटा होता है। क्या बोलते हैं उसे? Improper fraction. अब हंड्रेड में डिवाइड कर दो मेरे भाई थ्री का, थ्री थ्री जा नाइन, वन बच गया, जीरो उतार लो, अगेन थ्री थ्री जा, क्या रह गया? वन रिमाइंडर रह गया। जो रिमाइंडर रहता है वो ऊपर आता है, और जितनी बार डिवाइड जाता है वो साइड में आता है, और जिससे डिवाइड करते हैं वो इधर आता है। यानी आप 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 हंड्रेड अपॉन थ्री को ऐसे लिख सकते हो। कैसे? Thirty three one by three, thirty three one by three. तो ये बन गया ना परसेंटेज, ऐसे ही परसेंटेज आया। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि मैं इनके आगे जो परसेंटेज लगा करके लिख रहा हूं तो मैं डायरेक्टली इनको डिवाइड कर करके डिवाइड वाली चीज में डायरेक्ट आपको बता रहा हूं, बस इतना सा फर्क है। अब आपको निकालना है वन बाई सिक्स का। वन बाई सिक्स का परसेंटेज फॉर्मेट निकालना हो तो मल्टीप्लाई विद हंड्रेड, टू से कटो फिफ्टी बार, टू से करा थ्री टाइम, फिफ्टी में किसका डिवाइड करना है? थ्री का। कितनी बार जाएगा? सिक्सटीन टाइम, फोर्टी एट, क्या बच जाएगा? टू। तो sixteen two by three percent कितना आएगा यहाँ पे? Sixteen two by three percentage, sixteen two by three percentage. Paper में कई बार क्वेश्चन आता है और आपको लगता है भाई साहब ये तो बहुत हार्ड सा क्वेश्चन आ गया। आपको बोला बोला जाता है कि बताइए आप निकालिए इसका sixteen two by three percentage. Calculation बड़ी हो सकती है यदि आपको परसेंटेज का नॉलेज नहीं है तो, और जे आपको नॉलेज है तो यूं चुटकी मारोगे आंसर आना लग जाएगा। आ सकता है ना आंसर? कैसे? आपको पता है इसका मतलब क्या होता है भाई? इसका मतलब होता है वन बाय सिक्स। क्यों लिखूंगा मैं इतना बड़ा, क्यों इसको सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करूंगा, क्यों परसेंटेज हटाऊंगा? मुझे तो ध्यान है, मैंने तो लर्न कर रखा है कि वन बाई सिक्स का मतलब कितना, सिक्सटीन टू बाई सिक्स से कटता है क्या पूरा पूरा? देखो जरा इसको चेक करो जरा, कट रहा है क्या? पूरा पूरा नहीं कट रहा, नहीं कट रहा, कोई ना, जितना कटता है टू से कट रहा है, पहले टू से काट दो इसको। टू से कितनी बार कटेगा ये? टू टाइम, फिर टू टू जब इलेवन आ गया, फिर कितनी बार? फाइव टाइम, फिर कितनी बार कटेगा? सिक्स टाइम, डिवाइड बाय थ्री, ये इसका आंसर आ गया। कोई दिक्कत? तो आपको क्या करना है, ऐसे फ्रैक्शंस को पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। और मैं थोड़ी सी फ्रैक्शन और लिखवा देता हूं, अब आपको समझ में आ गया इनका यूज क्या है, डायरेक्टली यूज क्या है। वन बाई सेवन का मतलब क्या होगा बेटा जी? सेवन का डिवाइड करो हंड्रेड में, थर्टीन सेवन जा कितना होता है? हंड्रेड में डिवाइड करो फटाफट, हंड्रेड में सेवन का डिवाइड किया, सेवन वन जा सेवन, सेवन फोर जा, बोलो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, कैरी कितना बच गया टू, तो क्या आ गया fourteen two by seven percent. One by eight का मतलब क्या होता है, एट से डिवाइड कर दो अब इसको हंड्रेड को, एट से डिवाइड करो हंड्रेड को, तो एट से कितनी बार डिवाइड जाएगा, एट वन जा एट टू जा, रिमाइंडर क्या बच गया फोर, तो ट्वेल्व फोर बाई एट, लेकिन ये तो फोर से कट रहा है ना, तो वन टाइम टू टाइम, तो मैं क्या लिखूंगा ट्वेल्व एंड हाफ, क्या लिखूंगा twelve and half percent. One by nine का मतलब अब नाइन से डिवाइड करना है, नाइन इलेवन जा कितना होता है नाइन्टी नाइन, क्या होता है नाइन्टी नाइन, वन रिमाइंडर रह गया। वन बाई टेन का मतलब क्या होता है सर एग्जैक्टली टेन परसेंट, ये पूरा पूरा कट रहा है ना टेन से तो। और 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 एक आधा और लिख लेते हैं ताकि आपकी maths बड़ी अच्छी सी हो जाए। वन बाई इलेवन का मतलब nine one by eleven percent. One by twenty निकाल लो डायरेक्ट, कितना होता है फाइव परसेंट। वन बाई फिफ्टी निकाल लो, कितना होता है टू परसेंट। तो ये इतने सारे फ्रैक्शंस, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको रिटर्न कर सकते हो या वीडियो को पॉज करके इसको देख सकते हो। इतना सा फ्रैक्शन लर्न कर लो तो आपका बहुत सारा काम आसान हो जाएगा। चलिए हम लोग अभी चलते हैं प्रैक्टिस सेशन में और देखते हैं कि भाई हम जो सीख रहे हैं क्या रियली में काम आता है क्या। अब आप यूं चुटकियां मारोगे आंसर आना ही पड़ेगा आंसर को, और कुछ भी नया आएगा तो I will make you understand. एक चीज थोड़ी सी अपन पहले एक चीज और, ये डेसिमल वाली बात मैंने आपको नहीं बताई, बता दूं। देखो मैंने बोला फोर पॉइंट फाइव है and I want to change it into percentage. Then सबसे पहला काम है पॉइंट को हटा दो, पॉइंट आते में क्या आ गया टेन। अब बन गया फ्रैक्शन। अब किस में चेंज करना है मुझे इसको, परसेंटेज में। Then what to do, multiply with hundred, one zero से वन जीरो, इसको मल्टीप्लाई करो फोर फिफ्टी परसेंट, कितना आ गया फोर फिफ्टी परसेंटेज, कितना आ गया चार सौ पचास परसेंट। तो इतना सा आसान सा है, लिखा हुआ है जीरो पॉइंट सिक्सटी, बोल बताओ परसेंटेज में चेंज करो, पॉइंट हटेगा अपॉन में कितना आएगा हंड्रेड, फ्रैक्शन से परसेंटेज चेंज कर रहा हूं, मल्टीप्लाई विद हंड्रेड, आंसर कितना आ गया आपको समझ आ रहा होगा, 0.35 लिखा हुआ है, पॉइंट हटाओ, अपॉन में कितना आएगा 100, बन गया फ्रैक्शन। फ्रैक्शन को परसेंटेज बनाना हो मल्टीप्लाई विद 100, कितना आ गया? आई होप कि अब आप कर पाएंगे, और जो कुछ भी नया आएगा मैं दोबारा बताता रहूंगा। ये रहा पहला क्वेश्चन, बोला इसको चेंज करना है परसेंटेज में, तो 0.075, पहले इसको उड़ा दो, अपॉन में 1000, परसेंटेज में चेंज करना हो मल्टीप्लाई में 100, दो जीरो से दो जीरो, अब बन गया 75 अपॉन में 10, परसेंटेज का सिंबल लगा दो अभी, लेकिन इसको 10 का डिवाइड कर दो तो कितना आ जाएगा 7.5%। कितना आंसर आ जाएगा 7.5%। बहुत ही आसान है, आराम से आप कर पाओगे, कहीं भी कोई दिक्कत इसमें नहीं आने वाली। इसका आंसर बता दो, क्या लिखा हुआ है? फाइंड द 10% ऑफ 500, तो 500 ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, फिर निकालना है 10 परसेंटेज, 500 परसेंट का सिंबल हटेगा, अपॉन में 100 आएगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, इस एक जीरो से एक जीरो काट देंगे, अब क्या बचेगा 50 इंटू वन क्या होता है 50 ही होता है, तो right answer is 50, right answer is 50। कोई भी नंबर हो, जैसे यहां लिखा हुआ था 500 और बोला क्या था 10%, क्या बोला था 10%, 10% का फ्रैक्शन याद करो सर, 1/10 फ्रैक्शन क्या है, मैंने आपको बोला ना वीडियो पॉज करके याद कर लेना, आपने याद कर लिया होगा, तो सीधा मल्टीप्लाई के आंसर कितना आ गया। हमें करना ही नहीं था ये, हमें तो करना ही नहीं था, सीधा उसको करना था ना। जैसे ही 10% देखा मेरे दिमाग में 1/10 प्रिंट होता है। अब <clears throat> मैं आपको बोलूं इसका 1% बताओ, तो आपको करना क्या है, इधर से एक और दो यहां पॉइंट लगा दो सर, ये रहा 3.56, 356 का 1%, दो नंबर छोड़ के पॉइंट लगा दो। मैं बोलूं 10,000 का 1% बताओ, तो दो जीरो उड़ा दो, 100। समझ रहे बात आप कि बहुत ही आसानी से यदि आपको जितना भी निकालना है 1% और 10% निकालना आसानी से आना चाहिए। इतना ही बड़ा नंबर है, मैं बोलूं 1% निकालो तो एक और दो, यहां बोल दोगे 5.6, 1% कितना है 1%। मैं बोलूं 10% निकालो, एक जीरो हटा दो, कितना आ जाएगा यही तो होता है, यस या नो? वन परसेंट का मतलब क्या हुआ? वन बाई हंड्रेड, हंड्रेड से डिवाइड करना है ना, क्योंकि वन परसेंट का मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है वन बाई हंड्रेड, यानी जो भी नंबर दे रखा हो उसको हंड्रेड से डिवाइड कर दो, क्या आ जाएगा? <coughs> वन परसेंट आ जाएगा। क्या आ जाएगा? वन परसेंट आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, what percent of twenty kilometre will be twenty metre. अब के ट्वेंटी किलोमीटर का कितना परसेंट ट्वेंटी मीटर बन जाएगा? तो ये इसका कितना परसेंट है पूछ रहा है, तो इसको लिख दो ऊपर ट्वेंटी, नीचे भी लिख दो ट्वेंटी। लेकिन लेकिन रुको रुको यहाँ पे और सोचो कि भाई what percent of twenty kilometre will be twenty metre. अब दोनों की यूनिट अलग अलग है, एक जैसी नहीं है। ये किलोमीटर में और ये किसमें है? मीटर में। आप सीधा ऐसा कर करके यदि आप करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा हंड्रेड परसेंट। किसका आंसर आ जाएगा? हंड्रेड परसेंट। ये बात तो गलत है ना, क्योंकि यहाँ किलोमीटर वहां कौन सा है? मीटर। तो मुझे बोला कि ट्वेंटी मीटर ट्वेंटी किलोमीटर का कितना है, तो इसको भी किलोमीटर को या तो मीटर में चेंज करो या मीटर को किलोमीटर में। और मुझे पता है कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? थाउजेंड मीटर। तो मैं इसको मल्टीप्लाई किससे कर लूंगा? थाउजेंड से। अब देखो यही मीटर में और ये भी किसमें? मीटर में। अब कोई दिक्कत नहीं है, ये कैंसिल हो गया, ये दो जीरो से दो zero cancel, one by ten percent. One by ten option में है क्या? नहीं। तो क्या काम करो, वन में टेन का डिवाइड कर दो, आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट वन परसेंट। कितना आ जाएगा? जीरो पॉइंट वन परसेंट। ये बहुत अच्छा सा इजी सा सवाल है, कॉन्सेप्ट को समझना है भाई ध्यान से। पहले बताइए आप लग कैसा रहा है? यदि आपको ये ये video session just like a live class लग रहा है आप लोगों को तो मजे वाली बात है। मैं बड़ी कोशिश कर रहा हूं कि आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट एकदम आराम से स्टेप बाय स्टेप ढंग से समझ में आए। फिर भी यदि कोई समझ में नहीं आता है तो हमारे बोर्ड लाइन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे एग्जीक्यूटिव से बात कर सकते हैं, वो आप लोगों आप लोगों के जो फीडबैक है हम तक पहुंचाएंगे और हम उसके ऊपर काम करने वाले हैं। तो don't you worry. Change into percentage कुछ नहीं करना, हमने सीख लिया। ये नंबर कैसा है? फ्रैक्शन। किसमें चेंज करना है? परसेंटेज। मल्टीप्लाई विद ट्वेंटी फाइव वन जा, ट्वेंटी फाइव फोर जा, थर्टीन फोर जा, फिफ्टी टू। सिंबल किसका? ऑप्शन ढूंढो।
बस इतना आसान सा सवाल होता है ये, तो बच्चों वाले सवाल आ रहे हैं अभी। Which of the following is equivalent to, equivalent पूछ रहा है, इक्विवेलेंट का मतलब होता है बराबर होता है। 0.01 कैसा नंबर है सर? डेसिमल नंबर है। आंसर किसमें है? परसेंटेज में। आंसर किसमें है? परसेंटेज में। तो क्या करेंगे, पहले डेसिमल को उड़ा देंगे, अपॉन में क्या आएगा, क्या बन गया? डेसिमल से बन गया फ्रैक्शन नंबर। क्या बन गया? Fraction number. डेसिमल से क्या बन गया? <coughs> फ्रैक्शन नंबर। अब फ्रैक्शन नंबर को चेंज किसमें करना है ये बता रहे हैं आपको, लिखा हुआ नहीं है या इसके ऑप्शंस बता रहे हैं किसमें चेंज करना है, परसेंट में चेंज करना है। किसमें चेंज करना है? और फ्रैक्शन नंबर को परसेंटेज में चेंज करने के लिए क्या करते हैं? मल्टीप्लाई विद 100। 100 से भाई क्या कर दो, मल्टीप्लाई, कैंसिल, 101%, 101%। बहुत ही आसान सा सवाल है, बहुत ही गजब का सवाल है। अगला क्वेश्चन क्या है? There are 15 boys and 10 girls present in a dance class, find the percentage of girls. Girls कितनी है सर? 10। उस क्लास में टोटल लोग कितने सर? 15 प्लस 10 25। कितना है? 25। गर्ल्स का परसेंटेज पता करना है तो गर्ल्स का नंबर ऊपर लिख दो, बॉयज का परसेंटेज पता करना हो तो बॉयज का ऊपर नंबर ऊपर लिख देता। क्या बन गया सर? फ्रैक्शन बन गया। क्या बन गया? फ्रैक्शन बन गया। और फ्रैक्शन को परसेंटेज में चेंज करना हो तो क्या करते हैं? क्या करते हैं? मल्टीप्लाई विद 100। मल्टीप्लाई कर दो मेरे भाई 100 से, कितना आंसर आ गया? तो उस क्लास में कितने परसेंट लड़कियाँ हैं? 40% are girls, 40% are girls. हाँ, third, 73 is obtained after reducing a number by 27%. The number will be, the number will be, question क्या बोल रहे हैं कि भाई 73 ऑब्टेन करते हैं after reducing a number by 27%। कोई नंबर एक था, मैं बोलूं वो नंबर था एक्स, हमें तो नहीं पता भाई कौन सा नंबर था। और मैंने थोड़ी देर पहले बताया और ये पहला स्टेटमेंट में लिखा कि every number is a 100% of itself, every number is a 100% of itself. तो ये अपने आप में क्या है? कितना परसेंट है? 100%। कितना है? क्या बोला? इसको भूल जाओ। कितना रिड्यूस कितना कर रहे हो आप? रिड्यूस कम कर रहे हो ना, माइनस कर दो भाई।
कितना बचेगा? 73%। कितना बचेगा? 70। इतना तो कम कर दिया ना आपने। अब कितना बचा? 73%, 73% पूछ। तो अभी हमें इस नंबर को 27% रिड्यूस कर दिया तो नंबर का कितना बचा? उस नंबर का बचा 73%। कितना बचा? 73%। लिखा हुआ के दोबारा पढ़िए, 73 इज ऑब्टेन। 73 ऑब्टेन होता है कब? जब नंबर को रिड्यूस कर दिया जाता है 27% से। तो हमने x का 73% निकाला तो हमें क्या मिला सर? 73 मिला। क्या मिला? 73 मिला, क्योंकि यही तो बोला गया है। कितना मिला? 73 मिला। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, x multiply with 73 divide by 100 is equals to 73। इसको उधर लेके जाइए तो x इक्वल्स टू हो जाएगा 73, इधर डिवाइड वाला जाएगा मल्टीप्लाई में और इधर मल्टीप्लाई वाला जाएगा डिवाइड में। 73 से 73 कैंसिल, x का वैल्यू कितना आ गया? 100। तो वो नंबर कितना है? 100 है। वो नंबर कितना है? 100 है। 100 का यदि सेवन, 27% कम कर दें तो हमें क्या ऑब्टेन होगा? 73 ऑब्टेन होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। If twelve and half percent of P, ये ट्वेल्व एंड हाफ ऐसे लिखा हुआ है, of P is equals to 125 ऐसे लिखा हुआ है। Find the value of P, कुछ नहीं करना। ट्वेल्व एंड हाफ परसेंट तुम्हें याद आ रहा है क्या? ट्वेल्व एंड हाफ का मतलब कितना होता है? वन बाई एट। कितना होता है? वन बाई एट। तो वन बाई एट ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, यहाँ पे पी 125, सीधा 8 को वहाँ भेज दो, पी का वैल्यू आ जाएगा 125 मल्टीप्लाई विद 8, कैलकुलेट करोगे आंसर आएगा 1000। कितना आंसर आएगा? 1000। यानी 1000 का ही ट्वेल्व एंड हाफ परसेंट होता है 125%। तो पी का वैल्यू कितना है? 125। कितना भाई? 125। अगला क्वेश्चन क्या है? 35% of x is equals to two by three of one zero five plus seventy. यहाँ पे बोर्ड मास का विशेष ध्यान रखना है।
सॉरी 35 परसेंटेज का सिंबल हटेगा अपॉन में 100, यहाँ पे x two by three off हटेगा अपॉन में, सॉरी मल्टीप्लाई हो जाएगा यहाँ पे 105 प्लस में कितना आ जाएगा 70। अब इसको ऐसे रहने दो एक बार के लिए, इसको कैंसिल करिए 3 से, क्योंकि देखो 1 0 और 5 कितना होता है 6, इसके डिजिट्स का नंबर 6 है और 6 में 3 का डिवाइड जा रहा है तो इस नंबर में 3 का डिवाइड जाएगा, कितनी बार जाएगा 35 टाइम। तो 35 टू जा क्या होता है 70 प्लस 70, और इधर कितना है 35 upon hundred multiply with x. अब इसको मैं आगे यहाँ पे कर रहा हूं, 35 upon hundred multiply with x is equals to 140, दोनों का सम कितना हो गया 140। 35, देखो एक और चीज बता दूं मैं आपको, थोड़ा सा यहाँ पे देखिए, 35 upon hundred x equals to लिखा हुआ है 140, ठीक है। अब ऊपर वाले नंबर को ऊपर वाले नंबर से कैंसिल कर सकते हो यदि उन दोनों नंबरों के प्लस या माइनस में कोई नंबर ना हो तो। इसके प्लस माइनस में कोई नंबर नहीं है, इसके भी नहीं है, तो कर सकते हो। 35 वन जा 35, 35 फोर जा होता है 140, 100 को यहां भेज दो, x का वैल्यू आ गया 400, x का वैल्यू कितना आ गया 400, 400 इसका वैल्यू आ गया, x का वैल्यू कितना आ गया 400, इसका आंसर आ गया। सो गाइस उम्मीद करता हूं कि आज के इस सेशन में आपको मजा आया होगा, आपको समझ आया होगा। जिस बच्चे ने भी इस वीडियो को पूरा नहीं देखा है, अगेन आई रिपीट, पूरा देखिए स्टेप बाय स्टेप, सारी चीजें, सारे कॉन्सेप्ट समझिए, क्योंकि इसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो आपको तभी समझ में आ पाएगा जब फर्स्ट पार्ट को बहुत केयरफुली आप सुनने वाले हो, क्योंकि मैं वापस से बेसिक की बात सेकंड पार्ट में नहीं करूंगा, कुछ नया आएगा तो बताऊंगा जरूर, लेकिन पुराने वाले के लिए इसी वीडियो को आपको बार बार देखना पड़ेगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखें, खूब सारी पढ़ाई करें। Wishing you very all the best and जय हिंद।